तो यहाँ शुरू करते हैं एक और हमारा होस्टल टूर यह होस्टल आपको मोशन के पास पढ़ेगा रिलावल के पास पढ़ेगा और यहां से वाइब्रेंट से लेकर आकाश तक सब कुछ पास पढ़े जाता है दिखाते हैं आपको कैसा होस्टल है और सब कुछ टूर कराते तो यह आप लोगे का पकी अच्छे बने हुए है ठीक है नगल उसमीर जब्भाइव में और निचलने के लिए ठीक है इधरसे भी लाइट दे रखी है इधर से ही लाइट दे रखी है और आप इधर देखेंगे तो हिदर से दे रखी है ठीक है तो फिर चालू करते हैं हमारा पहला रूम टूर चलिए चलिए पहले दिखाए पहला रूम तो यह आपका फिर्स रूम होगा यह देखिए मतलब यहर गेट से इंप्रेशन आ जाता है कि गेट इतना चवरस बना हुआ है आजए यह दिखाते हैं और चीजे यह आपका बैड होगा ठीक है ना बैड शीट वगरा सब कुछ प्रोवाइड कराई जाएगी आपको जो विंडो यह नोइस के इंस्पेरिशन की फील आती है इसमें मतलब अवाज बाहर वाली अगर आप विंडो बंद कर देते हैं मिलकुल नहीं आती ठीक है आपको हवा चीए बई से विंडो खोल ली और अपना यह लगा दिया मैं अच्छर नहीं आएंगे हवा आती रहेगी म हां दौर दे रकाएं आप लोगो इसके बाद आप टेवल देक सकते हैं वागे जाएब itu के अंदर hace उपर की तरफ देखेंगे तो उपर देखेंगे हाँ उपर की तरफ देखेंगे तो गीजर वगएरा भी लगा रखा है नीचे आपको सब कुस देखी लिया तो मतलब बातरूम में भी अवरॉल काफी स्पेस है उपर आपको AC मिल जाता है ठीक है ना फैन मिल जाता है अब कई बच्चों को डाउट होगा कि भाईया हम लोग को अगर बाईचांस AC सूट ना करें तो हम लोग क्या करें तो आप लोग को ऐसा रूम दे दिया जाएगा जिसमें cooler होगा ठीक है ना तो हर तरीके से आपकी सुभिधा दी जाती है चलिए आपको ऐसा रूम दिखाते है जहां स इससे भी काफी आ रही है और टेबल के उपर आपको मेल लाइट जलाने की विजरूत नहीं पड़ेगी आप नैच्रल लाइट से भी काम चला सकते हैं ठीक है और विंडो आपको दे रखी इसे खोल भी सकते हैं ठीक हावा वगरा भी इससे आती रहती है मतलब हर तरीके से इसे रहा ध्यान रखा गया और मैं तो यह देख रहा हूं कि सफाई भी काफी है राइजीन भी वेंट इन कर रखें लोगों ने ऐसा नहीं कि कुछ भी बना दिया बाकी है कि फैंसी चीजे जादा नहीं जोड़ रखी दिखावटी चीजे नहीं सब चीज ऐसी है जिससे ब अब चलते हैं हमारे मैस टूर को मैस दिखाते हैं आप लोग को मैस कैसा है यहां का खाना बच्चे बताएंगे कैसा उन्हें लगता है कैसा एंवार्मेंट है सब कुछ चलिए तो यार दिखाते हैं आप लोग को इस होस्टल का मैस कैसा है भया का ओपन मैस भी है तो यहां बच्चों से पूछ पूछवाता हूं जो बच्चे आपर बैट है इसा थोड़ा सा वी conscious हो गए हैं फ़ड़ा camera को देखे हैं लेकिन हम लोग पूछ लेते हैं एक एक चीज है ना उन्हें कैसा लगता है खाना और जो भी मेरे question है पूछते हैं के बच्छे से तो भाई सबसे पहले आपसे मेरा एक ही question है कि खाना आपको यहां का कैसा लगता है अच्छा मतलब कोटा के ऊपर ना एक बच्चे सी सोस के आते हैं खाना खाने लाइक नहीं होता यह होता वह तो अपने इस मेंस का खाना कैसा है ठीक है और बाई मेरा एक डाउट था कि ऐसा तो नहीं है कि आज हम लोग आए तो आज मतलब की खाना अलग दे दिया जी और प्रॉपर खाना यहां बहुत खाना है और एक चीज़ और पूछने चाहूंगा लाश्टी की पढ़ाई का यहां पर का सिस्टम है मतलब की ऐसा तो नहीं कि बच्चे कर देते हैं या फिर कोई परेशान करता पढ़ाई में मतलब पढ़ाई करने का आपका अन्वार्मेंट टो ठीक है भाई थैंक्यू सो मच्च आपका टाइम देने के लिए आप लोग अपना खाना वाना खाए है ना तो आप लोग को मैस से पहले थोड़ा सा मैं सिक्यॉरिटी का दिखा दूँ कि आपके इस निग्राणी रख रहे होते हैं तो बच्चों को रिकत नहों कुछ मिस हैपनिंग ना हो जाए सबका आपको ध्यान रखा जाता बाग आदा बच्चों की पूरी सिक्वरिटी का ख्याल रखा जाता है एंड लास्ट बट नॉट दा लीस्ट आप लोग को मिलाते हैं इस होस्टल के ओनर से भया से हमारे जिए भी हैं जो हम तोड़ा रेट में सस्ता दे देते हैं बच्चों को और हमारियान कोई कमप्र Presents नहीं है और हमारी आपको अच्छी मिलेगी बच्चों को और हमारे तरह में मिलेगा बच्चों को सिक्युरिटी केशमेAR वाई- Arctic मिलेगे आपको ऊन रूप मैस मिलेगी मैस की quality आपको एगदम A1 मिलेगी खाने की quality आपको एगदम A1 मिलेगी AC dining हो ले हैं हमारे सारे तो भया मैं एक चीज और पूछना चाहता था कि आपने जो मेरे को range बताइ थी कि अपने आज 7000 से लेकर 9000 तक के रूम मिलेगे ठीक है तो मैं बस यह चीज़ पुछना चाता हूँ कि जो बच्चे मेरे थुरू आएंगे उन्हें आप अपनी तरफ से जितना discount मतलब max to max possible है बिल्कुल सर हम आप लोगों के थुरू कोई बच्चा आता है तो हम जितना हो आप लोगों कोई वीडियो अच्छी लगए होगी और अब आप लोग मेरी और वीडियो भी देख सकते हैं ठीक है काफी सारे होस्टल टूर में हम कवर कर चुके हैं see you in the next video till then bye bye और हाँ जाते जाते अगर आप लोगों को होस्टल अच्छा लगाए तो जल्दी से जल्दी कमेंट करो मेरा नमबर मिल जाएगा कॉल करो और होस्टल अपना बुक करो